तो हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल XM CrackPoiNT में। तो दोस्तों IDTR यानी इंडो दानिश टूल रूम जो कि MSME technology centre Jamshedpur का तरफ से दोस्तों वैकेंसी आ रहा है अप्रेंटिस के लिए, जो कि डिप्लोमा एंड ग्रेजुएट दोनों के लिए आ रहा है। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कि web advertisement for graduate and technical apprentice NATS. तो दोस्तों ग्रेजुएट लोगों के लिए यहाँ पर अप्रेंटिस ट्रेनिंग के लिए अपॉर्चुनिटी आ रहा है, जो कि होगा बारह महीने के लिए, और टेक्नीशियन अप्रेंटिस जो कि होगा डिप्लोमा वालों के लिए टोटल बारह मंथ के लिए दोस्तों अप्रेंटिस ट्रेनिंग के लिए यहाँ पर वैकेंसी आ रहा है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो ये जो सेंटर है दोस्तों, यहाँ पर क्या-क्या बनता है यहाँ पर लिखा गया है कि high precision tools, dies, jigs and fixture, moulds जो कि कास्टिंग में यूज़ होता है, moulds, provides technological support and skilled man power for MSME technology industry limited. तो दोस्तों यहाँ पर जो है दोस्तों टोटल अट्ठाईस वैकेंसी आएगा और आपको ऑफलाइन अप्लाई करना पड़ेगा। आप अगर डिप्लोमा किए हो या तो फिर आप अगर ग्रेजुएशन किए हो तो ये वीडियो ज़रूर देखें, सारा चीज़ क्लियर हो जाएगा। उसके बाद अगर आप इंटरेस्टेड हो तो इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। कोई भी ऑनलाइन एप्लीकेशन के लिए कोई भी आपके पास अपॉर्चुनिटी नहीं है, आपको ऑफलाइन अप्लाई करना पड़ेगा। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर देखिए ITDR और क्या-क्या देता है, यहाँ पर क्लियर करके लिखा गया है कि IDTR conduct AICTE approve diploma course. तो दोस्तों ये जो इंस्टीट्यूशन है ये AICTE approve diploma course provide करता है। किसमें करता है दोस्तों? Tools and die making, production engineering and mechatronics, ठीक है। तो दोस्तों ये तीन चार चीज़ें मैं डिप्लोमा प्रोवाइड करा, डिप्लोमा सर्टिफिकेट आपको मिल जाएगा AICTE approve. और दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कि NCVT approve ITI course भी यहाँ पर कंडक्ट किया जाता है, जो कि होता है fitter, machinist, turner, tool and die maker, welder and computer hardware and network maintenance, NSQF course approved by ministry of MSME government of India and other short term courses. तो दोस्तों यहाँ पर बहुत सारा कोर्स प्रोवाइड कंडक्ट किया जाता है दोस्तों IDTR की तरफ से। आप यहाँ पर बारह महीने का अगर अप्रेंटिस ट्रेनिंग करोगे तो आपको भी बहुत अच्छा एक सर्टिफिकेट मिलेगा, जो कि आपका इन फ्यूचर बहुत काम में आएगा। आप उसको सीवी में अटैच करके कहीं भी इंटरव्यू के लिए आप उसको पेश कर सकते हो। और आपका पास आपका अगर सर्टिफिकेट रहता है दोस्तों किसी भी चीज़ में, तो आपका जो है नॉलेज या तो फिर स्किल डेवलप हो जाता है। इसमें जो है इंटरव्यूअर्स का इंप्रेशन बहुत अच्छा होता है दोस्तों। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि interview will be conduct will be held at IDTR। IDTR में आपको इंटरव्यू लिया जाएगा जो कि Jamsedhpur में है, और चौबीस अगस्त मंडे को इंटरव्यू लिया जाएगा, नौ, नौ बजे से लेकर के इंटरव्यू लिया जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कि क्लियर करके लिखा गया है कि इसके लिए कोई भी आपको एक्सपीरियंस होने का ज़रूरत नहीं है। लिखा गया है क्लियर कि of fresh engineering graduates diplomas holder for engagement as graduate technician apprenticeship under the apprenticeship scheme of the government of India, ठीक है। और आपको स्टाइपेंड मिलेगा ग्रेजुएट वालों के लिए नौ हज़ार रुपया पर मंथ और डिप्लोमा वालों के लिए आठ हज़ार पर मंथ, ठीक है। तो ये जो दोस्तों ये आपका अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग है ये बारह महीने यानी एक साल के लिए है। और अगर आप इंटरव्यू अटेंड करना चाहते हो तो उससे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, board of practical training eastern region जो कि होता ईस्टर्न रीजन में जो है बी ओ पी टी का वेबसाइट में आपको जो है पहले ही रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, पहले रजिस्टर करना पड़ेगा, ठीक है। तो दोस्तों अगर आप अप्लाई के लिए इंटरेस्टेड हो तो यहाँ पर आप एक बार वेबसाइट दिया गया है, यहाँ पर विजिट कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पर सारा चीज़ और भी बढ़िया से आपको क्लियर हो जाएगा। और eligible candidate should bring with them original and photos copy of, आपको ओरिजिनल भी लेके जाना पड़ेगा इंटरव्यू के टाइम और फोटो कॉपी भी लेके जाना पड़ेगा दोस्तों। डिग्री या तो फिर डिप्लोमा जो भी कोर्स आप किए हैं उसका सर्टिफिकेट लेके जाना पड़ेगा। अगर आपके पास सर्टिफिकेट नहीं है तो प्रोविजनल सर्टिफिकेट भी लेके जा सकते हो, ठीक है। और यहाँ पर second position, second B option में लिखा गया है कि लास्ट सेमेस्टर या तो फिर लास्ट ईयर का जो मार्कशीट है जिसमें सारा का सारा आपका मार्क्स दिया रहता है वो भी आपको लेके जाना पड़ेगा। क्लास टेंथ सर्टिफिकेट लेके जाना पड़ेगा, आधार कार्ड लेके जाना पड़ेगा, आधार नंबर चाहिए, और two colour passport size recent photograph लेके जाना पड़ेगा दोस्तों। रजिस्ट्रेशन नंबर जो कि बी ओ पी टी में आप पहले रजिस्ट्रेशन करोगे उसका एक रजिस्ट्रेशन नंबर होगा दोस्तों, वो रजिस्ट्रेशन नंबर आपको लेके जाना पड़ेगा, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पर साइड भी दिया गया है, आप अगर इंटरव्यू करने के लिए अटेंड करने के लिए आप अगर इंटरेस्टेड हो तो ये साइड में जा करके आप रजिस्ट्रेशन पहले करना पड़ेगा। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि टोटल अट्ठाईस नंबर ऑफ वैकेंसी है यहाँ पर। डिस्क्रिप्शन ऑफ जॉब्स के बारे में अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों, ITDR Jamsedhpur की तरफ से C N C milling and turning operator. और यहाँ पर अगर क्वालिफिकेशन के बारे में दोस्तों बात करेंगे तो B E B tech, diploma in mechanical engineering या तो फिर प्रोडक्शन इंजीनियरिंग या तो फिर इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग, और अगर ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग आपके पास है तो आप अप्लाई कर सकते हो। और या तो फिर four years diploma in tool and die making में अगर आपके पास अगर किए हो डिप्लोमा तो अभी आप अप्लाई कर सकते हो। टोटल अट्ठाईस नंबर ऑफ वैकेंसी है दोस्तों। ट्वेंटी नंबर ऑफ वैकेंसी जो है IDTR Jamshedpur and eight number of vacancy जो है टीआरटीसी पटना का तरफ से दोस्तों है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में अगर हम लोग बात करेंगे, पहले ही बता चुके हैं आप दोस्तों कि एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जो है B B tech diploma in mechanical engineering या तो फिर प्रोडक्शन इंजीनियरिंग या तो फिर इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग या तो फिर ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग या तो फिर four years diploma in tool and die making में आपको होना चाहिए, तभी आप अप्लाई कर सकते हो। सेकेंड चीज़ जो है candidate who have obtained their degree या तो फिर diploma course between 2017 to 2020 are eligible. तो दोस्तों 2017 और 2020 का बीच में अगर आप पास किए हो तो आप एलिजिबल हो, आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है।
और यहाँ पर और एक चीज़ क्लियर कर दिया गया है कि candidate should not have undergone apprenticeship earlier on pursuing apprenticeship training as per apprenticeship act 1961। आप अगर पहले ही कोई अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग कर, कर चुके हो ऑलरेडी तो आप इसके लिए एलिजिबल नहीं हो, आप अप्लाई नहीं कर सकते हो। एक साल के लिए दोस्तों जो है ट्रेनिंग होगा बारह महीना। स्टाइपेंड मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि डिप्लोमा वाले के लिए आठ हज़ार पर मंथ और ग्रेजुएट वालों के लिए दोस्तों नौ हज़ार पर मंथ है। और यहाँ पर देख सकते हैं तीन नंबर पॉइंट में लिखा गया है the apprentice shall not entitled to any other benefit facility allowances apart from the stipend. तो दोस्तों आपको ओनली स्टाइपेंड ही मिलेगा और भी कुछ कुछ चीज़ नहीं मिलेगा, जैसे डीए होता है, एचआरए होता है, ट्रैवल अलाउंसेस होता है, और भी कुछ नहीं मिलेगा, ओनली स्टाइपेंड आपको नेट मिलेगा, ठीक है। और दोस्तों जनरल इंस्ट्रक्शन के बारे में अगर हम लोग बात करेंगे, जैसे नॉर्मल चीज़ होता है कि आपको जो है बारह महीने के लिए यहाँ पर अप्रेंटिस जर्नी के लिए बुलाया गया है दोस्तों। बारह महीने के बाद आपको आपका कोई आप कोई क्लेम नहीं कर सकते हो कि मेरे को परमानेंट जॉब चाहिए यहाँ पे। और अगर आप कुछ क्रिमिनल रिकॉर्ड अगर आपके पास रहता है या तो फिर आप अगर कुछ क्राइम करते हो वहाँ पर तो आपको स्ट्रेट अवे रिजेक्ट कर दिया जाएगा दोस्तों। और यहाँ पर आपको और एक चीज़ बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर लिखा गया है कि आप अप्लाई करने से पहले केयरफुली सारा एडवर्टाइजमेंट बढ़िया से डिटेल्स पढ़िए, उसके बाद ही आप जो है अप्लाई करिए। और यहाँ पर और एक चीज़ लिखा गया है जो कि सबका पास रहता है, ईमेल आईडी और रजिस्टर और mobile number, active mobile number आपके पास रहना चाहिए जो कि वैलिड रहेगा सामने एक साल तक। और आपका जो है आधार कार्ड भी होना चाहिए। और दोस्तों यहाँ पर देखिए आपको जो है should have relevant documents certificates, ठीक है। आपको जो है जैसे मैंने आपको बताया कि आपको जो है आ, क्लास टेन सर्टिफिकेट लेके जाना पड़ेगा और भी बहुत सारा सर्टिफिकेट लेके जाना पड़ेगा, मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ। तो सारा सर्टिफिकेट आपको जो है सही होना चाहिए और आपको एक कॉपी फ़ोटो भी लेके जाना पड़ेगा, फोटो कॉपी भी लेके जाना पड़ेगा। तो दोस्तों ये रहा वीडियो, और अगर आप अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग करना चाहते हो तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो, बहुत ही अच्छा एक अपॉर्चुनिटी है दोस्तों आपके लिए। तो फिलहाल वीडियो इतना था कि फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आई होप वीडियो आपको अच्छा लगा है। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो एक लाइक कर दीजिए, कुछ कमेंट है, कुछ डाउट है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। और ऐसे ही exam related, job related news सबसे पहले देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, ताकि उसमें आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा और आप अपडेट होते जाओगे। तो thank you friends, thanks for watching the video. जय हिंद, वंदे मातरम।